मंत्री परिशत के मेरे साथ ही स्रेमान अरून जेटली जी स्रेमतीन दिर्मला जी मंच पर विराजमान एक से बढ़कर एक सभी सफल गाथाओं के रचईतां और मेरे सामने उपस्तित एनर्जेटिक इंडिया के सभी नौज़वान साथियों शाइद जिनको लेंग्वेज का प्राब्लम है उनके लिए वेवस्ता होगी आज सेटर्डे है सरकार का सभाव छुट्टी का होता है और छे बजने के बाद तो सवाल ही नहीं उड़ता है अगर कोई आपको पूछे फर्क क्या है तो फर्क यही है मैं भी कभी सोचता हूं कि मुझे भी इस्वर्याप जैसी कोई ठाकत दी होती जब रितेश को सुन रहा था तो मुझे विचार रहा था कि एक चाय बेचने वाले ने होटल चेन का विचार को नहीं किया लेकिन हो सकता है कि मेरे नसीब मैं नरेंद्र मोधी चाय बेचने वाला कुछ कर पाए या न कर पाए लेकिन देश के करोडों नोजवान कुछ कर पाएं ये उमीद तो मेरे दिल में भरी परी है जब मैंने पंद्रा अगस्त को लाल के लिए से कहां स्टार्ट अप इंडिया, स्टेंड अप इंडिया तो ऐसे ही हवा के जौके की तरह भात आई और चली गई कहीं रजिस्टर ही नहीं हुई लेकिन आज सायथ सो सवा सो दिन के बात अब ये रजिस्टर होगी कि स्टार्ट अप इंडिया है क्या स्टार्ट अप इंडिया आपको देख रहे हैं देश के कई स्थामों पर युवा इस कारकम को सुबह शे बैट करके ये भी आपके साथ हिस्सेदार है ज्यादा तर लोगों को लगता है कि सरकार ये करेगी तो ये होगा सरकार ये करेगी तो ये होगा मेरी सोच थोड़ी अलग है मेरी सोच ये है सरकार ये ने करेगी तो इतना सारा होगा और इसलिए आज आप सब को इसलिए इखटा किया है कि आप हमें बताइए हमें क्या-क्या नहीं करना है सतर साल तक बहुत कुछ किया हमने और हम कहां पहुँचे और मैं कहता हूँ कि एक बार हम ना करने का निर्णे करे तो ये लोग दस साल में देश को कहां से कहां पहुँचा सकते देश के हर इनसान के दिल में एक ख्वाब होता है उस ख्वाब के साथ उसके मन में कुछ विचार भी होता है आइडियाज भी होते है कुछ लोगों के आइडियाज हर दिन पैदा होते हैं और शाम शोते होते बाल मुर्ति हो जाता है लेकिन कुछ लोग होते हैं जो आइडिया के साथ involved हो जाते हैं वो उससे बहार नहीं निकलते हैं और पुरा परिवार परिशान हो जाते हैं कि यह कुछ करता नहीं बस इसी में लगा रहता है किसी से बात नहीं करता है यार दोस्तों से नहीं मिल रहा है क्या हो गया इसको कि पागल तो नहीं हो गया लेकिन वही एक दिन कुछ कमाल करके दिखा देता है तब पूरे परिवार को लगता है नहीं नहीं साब इसमें तो पहले से ही अथा था आप मैंसे सब के जीवन में एक अनुभव आया होगा जो सर्वनाश आपने सुना किसी की माने कहा हो या न कहा हो लेकिन कम अधिक मातरा में आपको सब को अनुभव आया ही होगा क्योंकि ज़्यादातार ये फर्स जनरेशन एंटर्पिनर है और जब कुछ सोचा होगा नहीं बिटे अपना काम नहीं तु कहीं नोकरी कर ले शुरू में जब दोस्तों ने सुना होगा बहुत मजाक उड़ाया होगा उफास किया होगा जाते आते आपको उसी उपनाम से सुनाते होंगे ये कुछ करने वाला है फिज एक पुल आया होगा सारी दोर विरोध हुआ होगा सब दोर परिवार के लोगों ने विरोध किया होगा नहीं ये नहीं करना है जाओ कमाओ नोकरी कर लो देख वो उसका पहचान है वो नेताजी को जानते हैं जाओ उसको मिल लो उस विरोध के बावजूद भी जो टिके होंगे आज सब लोग कहते होंगे ग्यार इसने तो कमाल कर दी कुछ ऐसा मुझे भी करना है हर किसी के स्टार्ट अप की जिन्दगी की यही कहानी है एक भीतर से उर्जा होती है भीतर में एक सपने होते हैं उसके साथ खब जाने का इरादा होता है तब जाकर के परिस्तित्या फलटती है और दुनिया में हर किसी ने यही किया होगा कभी आज हम सोचें कि 14th 23 I think 14th 23 कोलम्बस जब निकला होगा क्या मिलने वाला था लेकि उसको लगा होगा कि कोई एक नया रूट मुझे खोजना है विश्व को मुझे जोडना है और वो चल पड़ा और चलने के पहले उसने जे सारी चीजों का धेंद किया होगा टेकनोलोजी डिवलप की होगी और नया एक उसने स्पाइस रूट को दुनिया को दिया होगा आज आज जो स्पेस में काम कर रहे हैं शुरू जब हुआ होगा तब लोग मजाक उड़ाते होंगे यार ये क्या कर रहे हैं हर चीज की कहीं स्थरुआत होती है तो जो करता है उसी को दिखता है क्या होने वाला है और उसको वही दिखता है कि ये पांदल है और इसलिए जिनोंने ये सफलता पाई है बेसरप एंटर्परनर नहीं है एक प्रकार से एडवेंचर उनकी प्रकृति का हिस्सा है तब जाकर के होता है स्टार्टर की सबसेक्स सिर्ट अप एंटर्परनर्शिप वालिटी से नहीं है रिस्ट्रेकिंग केपिसिटी adventure करने का इरादा ये उसके साथ जुड़ता है और तब जाकर के हम दुनिया को कुछ दे सकते हैं स्टार्ट अप मकल एडम से बात कर रहा था तो बड़ा इंटरस्ट रहे हैं उसको मिलने जासा है उसको हिंदुस्तान के spiritual दुनिया में बड़ा इंटरस्ट है लेकिन उसने मझे एक बार अच्छी बताई वो कह रहा है जो पैसे कमाने की इरादे से आता है वो कभी start-up करी नहीं सकता है जो कुछ करने की इरादा से आता है पैसे उसके लिए byproduct होते हैं और आप सबने देखा होगा कि आप लोगों ने जब शुरू किया होगा तब आपने bank balance क्या होगा यह कभी नहीं सोचा होगा लेकिन किसकी जिन्दगी में क्या बड़ाव लाता हूँ यह सोचा होगा तब हुआ होगा कुबेर कुबेर बन गया हमारी आपकुवेर भंडारी होते थे ने पहले माने मानता हूँ उसमें पहले सोचा होगा उसमें पहले यहीं सोचा होगा कि भी यह लोगों की समझागा मैं समाधान कैसे करूँ सस्ते मैं कैसे करूँ और उसमसे एक वबस्ता विश्षित हो गई जब स्टार्टप की चर्चा होती है तो ज़्यादातर आईटी के आज़ पास ही सोचा जाता है और अब हर कुछ कितने कदम दूर है बस एप के पास पहुंचके हो गया हर समस्यागा समाधान एप कैर मैं उससे बहुत बेनिफिशेर हूँ क्योंकि मैं नरेज्यमोदियाप्ट शुरू किया है मुझे इतने नए युवाँ विचार मिलते हैं इतने लोगों से जानने को मिलता है और मैं आप से भी आगरे करता हूँ देश भर के इस प्रकार के स्टार्ट अप और दुनिया भर के लोगों से मैं कहता हूँ आप मेरे एप के साथ जूड़ करके आपकी सक्से स्टोरी बताईए मैं दुनिया को बताऊंगा क्योंकि यही वाइरल होने वाला है सकसे स्टोरी ही वैरल होने वाली है और लोगों का मन मंदिर जो है वो सफलता को जकरने वाला है नराशा का महुल चला गया गया वो दिन पूरे हो गए आशा, विश्बास, कर्ण गुजने का इरादा ये समय कि नदर आ रहा है और वही वही सित्यों को बदलता है वही परिश्थित्यों को परिवर्तित करने के लिए ताकत रखता है और वह मैं अनुभाव कर रहा हूँ और आज मैं जैसे यहां एंटर हुआ सब ने मुझे एक ही रिपोर्ट किया साब क्या एनर्जी है इस का रिकम पर ये विज्ञान बन को पहली बार भरा नहीं है लेकिन एनर्जी पहली बार भरी है और ये सभावनों में भले एनर्जी होगी लेकिन ये पुरे हिंदुस्तान के नौजवानों के मन मंदिर का प्रतिवीम है यहाँ पर उनके आशा आकांशों का प्रतिद्वनी है यहाँ अरुसर्थ में इसका अपना एक महत्में है जो एक बनाता है या जो स्टार्ट अप की दुनिया में एंटर होता है या कोई नई चीजों को इनोवेट करता है उसके मूल में कुछ नया करने का इरादा होता है एडवेंचरिस नेचर होता है हर चीज की गहराय में जाने का स्वभा होता है लेकिन सबसे बड़ी बात होती है उसके अंदर एक संबेदना होती है बहुत कम लोग इस बात को अनुभव कर पाएंगे उसके अंदर एक संबेदना होती है और जब वो कोई बुरे हाल देखता है कोई समच्या देखता है वो उसे सोने नहीं देती है समझे है उसकी नहीं है किसी और की है लेकिन उसे सोने नहीं देती है उसका मुन करता है मैं कोई रास्ता खोजू हूँ मैं कुछ करूँ इसके लिए मैं अभी बाहर आपका वर्चुल एग्जिविशन देख रहा था हूँ वहां मुझे एक सिंपल चीज किसने बताई एक ऐसा बढ़े स्टार्टप की दुनिया में उसको कहां रखा होगा वहां मैंने पूछा बोले साब हमारे देश में बहुत सार एकसिडेंट होते हैं एकसिडेंट होने के बाद जो इंजर वेक्ती है उसको हड़ी तो तूड़ती तूड़ती है उसको ले जाना है तो मेडिकल बाद पर एक सामान ने चीज बनाई है उसके पैर के नीचे लगा दो पट्टी कैसे बांदा उसको लिखा हुआ है बोले कोई खर्चा नहीं है अब इसका मदलब कि उसके दिल में आग लगी होगी एक किये एकसिडेंट होता है विचारा कितना परिशान होता है ले जाते ही दूआ देने की तागत दे या न दे हमारे भीतर एक ऐसी अवस्था पैदा करती है जो इन लाखों करोडों के दर्थ को दूर करने का कारण बन जाती है और तब स्टार्ट अप होता है और इसलिए आपका ये स्टार्ट अप का भियान ये बैंक बैलेंस और रुपिय पैसे किर्थी उसके साथ जुड़ा हुआ नहीं है जन सामान्य को समस्याओं से मुक्ति दिलाना सुभिधाओं को सरल करना इस एक महतकुन काम को करने की ताकत रखता है और इसलिए अगर हम हमारे आस्पाव मारी की से देखे तो हमें तो लगे गया यार भगवान मिझे कि दूड़ा हुँ मैं ट्रक्लोलोजी जानता हुँ मैं सोच इसका समाधान मैं खोजू कुछ और फिर वह सुरू कर देता है हर कोई सामान ने मान मी क्या करेगा विचारा उसे जूझेगा या तो व्यवस्ता को कोसेगा कहएगा यह नहीं किया वो नहीं किया दिखना नहीं किया खुशी हो गई मेडिया वाला होगा दे रिपोर्ट कर देगा समस्या कि वैसी वैसी रह जाएगी समस्या वैसी कि वैसी रह जाएगी लेकिन जिसके मिन में यह चो चेतना पड़ी हुई है वो उसका उपाय खोजेगा और वो स्टार्ट अप को करण बनता है अब यहां में आता है कि आप लोग सोची है हमारे देश का किसान इतनी महनत करता है इतनी महनत करता है और जो अनाज की पायदावर होती है बहुत मात्रा में वो वेश्च जाता है बरबाद हो रहा है अब पुराने जमाने के इंफास्ट्रक्टर उसके लिए पैसे ये वेवस्थाएं क्या मेरा कोई नौजवान उस पर दिमार लगा कर कि ऐसी वेवस्थाएं विक्सित कर सकता है कि जो एफ़रेबल हो और इतना बड़ा हमारा जो वेश्टेश है वो बच जाए हो सकता है इसाए दुनिया के ने गरीब देशों का पेट भर सकते हैं इतना वेश्टेश जा रहा है हमारे फॉल फूल सबजी फॉल प्यादा करने वाला किसान पहडियों में रहता है शहर में आने तक बेचारे का माल खराब हो जाता है हम वो क्या टेकनोलोजी दे क् मैं अभी एक दिन कुछ ये एरेटेड वाटर बना रही कंपनियों वालों को मिला था मैंने का आप इस नम बढ़िया बढ़िया बनाते हो पेपसी और कोला और नजाने क्या क्या है मैं तो नाम भी मुझे मालूम ने क्यों आप 2 परसंट 5 परसंट नेचरल फुरुट जूस कंपल सरी उसका हिस्सा बना दे हिंदुस्तान के हर किसान जो पैदावर करता है अपने आप बिग जाएगी अगर इस पर कोई सोचे आप देखिया आज हमारे ही देशने के वेग्यानिकों ने फार्मस्टिल के द्वारा हमारे ही लोगों ने वेक्षिन में काम किया आज दुनिया के अधिक्तम देशों में अधिक्तम गरीब लोगों को सस्ते में सस्ता बालकों को अगर वेक्षिन कहीं से पहुंचता है तो भारत के वेग्यानिकों के द्वारा किया हुआ पहुंचता है और इन दिनों जितने भी लोग मुझे मिलते हैं वो कहते हैं सहाब हमारी मान बहुत है उसके प्रोडुक्शन के लिए और क्या रास्ता निकाले लोग अपना डोनेशन देने के लिए तयार होते हैं कि हम भारत के लोगों ने जो वैक्षीन के दिशामे कितने करोड़ो करोड़ो बालों को गिजीनकी बच लई यह है जिसने लिप में बैठकर करके काम किया होगा जिसने कनसेप सोचा होगा उसकी तो समय पहचा नहीं होगी देकिन आज लगता है कि उसने कितनी बड़ी मानुता की सेवा की हम ऐसी कौन से चीज़ें करे जिसके खारण हमारे हाँ अब ज़से हमारे आटमिक एनरजी वालों ने ओनियन को लंबे समय तक बचाने के लिए काफी विवस्ता विक्सित की है क्योंकि प्याच के दाम कभी उपर कभी नीचे चले जाते हैं सरकारों का सांस भी उपर नीचे हो जाता है क्यों तो उसको लंम्य समय रहता नहिए खराब हो जाता है उत्पादन जादा हुआ तो जबी.. किसान मरता है उत्पादन कम हुआ लेकि उसको प्रिश्व करने की ववस्ताहीं कर विक्शित होती है कि हम और ऐसे छोटी-छोटी पुर्जे, अब भारत में जुगार, मैं समझता हूं साथ ऐसा इनोवेटिव इंडिया के दुनिया में कहीं नजर नहीं आए गाजी, आप हर व्यक्ति के पास कुईन को इनोवेशन है, मैंने ऐसे लोग देखें कि बिजनी नहीं है, तो अपनी पहुचा देते हैं, उसने अपने तरीके से ढूंडा होता है, ऐसे जुगार करने वाले लोगों की कमी नहीं है, लेकिन वो जुगार करता है, अपनी विवस्ता को समाल लेता है, लेकिन अगर हमारे पास उस प्रकार के दृश्टी हो, दर्शन हो, देखे तो हमें स्पांग होता है यार, इसको मैं स्केलेवल करूँ, ऐसी विवस्ता में बना दूगा, हम जब मेक इन इंडिया कहते हैं, तो मेक फ़र इंडिया भी है, क्योंकि सवा सो करोड का देश है, इतना बड़ा मार्केट है, लेकिन हम चाहते हैं कि वो फूल प्रूप कैसे बनें, आसान कैसे हो, और सामान मानमे के लिए, वो एजिली अक्सेसिबल कैसे हो, यह अजर विवस्ता है देने में हम सफल होते हैं, और मैं मानता हूँ कि हमारे देश का नवजबान, हमारी अपनी समस्याओं कि, यहां किसी ने कहा, कि मैं अगर उस देश को, उसकी समस्याओं को समझूगा, तिवारी ने कहा, मैं अपनी समस्याओं को समझूगा, तब जांकर के मुझे रास्ते खोजने का सुझेगा, और यह यह जितना हमारा बढ़ेगा, देश के विकास के लिए बहुत संभावना है, उन संभावनाओं को लेकर के, छोटी-छोटी आवस्ता हों से लेकर के स्टार्ट अप का मतलब यह तो नहीं है, कि हर किसी के पास बिलियन डॉलर का काम हो रहा है, और दो हजार लोग काम करें, जबूर रहेंगे, पांच लोगों को भी अगर मैं रोजगार देता हूं, तो मेरा स्टार्ट अप मेरे देश को आगे बढ़ा रहा है। एक साइकोलोजिकल चेंज लाना है, कि यूथ के दिमाग में जॉब सिकर की मानसिक्ता से उसको बाहर लाना है, वो जॉब क्रियेटर बने है। और एक मार उसके दिमाग में आ गया है, अगर मुझे दो लोगों के जिन्दगी के बदसमाल ना है, वो कर लेगा। हमारे देश में एजुकेशन, इंफा सेक्टर पर बल दिया जाता है, टीचर के अपॉइंट्मेंट पर बल दिया जाता है, वो काम हो भी रहा है। लेकिन समय की माँग है क्वालेटि एजूकेशन की। गरीब से गरीब, दूर सुदूर जंगलों में रहने वाला वेक्ती हो, पहाडों में रहने वाला वेक्ती हो, मैं ऐसे कैसे चीज़ों को खोच के निकालू, कि उसी क्वालेटि का एजूकेशन, जो अमीर घराने के बै से पहुचा हूँ और देश तब बढ़ लेगा कि हम समाज के आखरी इंसान को इस विजाओं से लाभानीद करके उसकी जिन्दी बदलने का अवसर दे हमें उसको फीड करने जरूत नहीं पड़ेगी अगर उसको क्वालिटी एजुकेशन मिलता है तो वहां भी ऐसे स्पार्क वाले बच्चे होंगे यह उठकर के खड़े हो जाएंगे और डुनिया बदल देंगे, हेल्ड सेक्टरा आफ्ट्र ज्यादातर डॉक्टर ओपर डीपेंडिट कम है है ट क्टैक्नॉलोजी पर डिपेंडित है की डॉक्टर भी खुढित टेक्न अट है मशीन ताय करता है कि तुम्हें क्या तकलीब है फिर डॉक्टर कहता है ठीक है मैं किताब देखे करें करें ले लो इसका मतलब हेल्ट सेक्टर में टेक्नलोजी इनोवेशन के संभावना बढ़ती चली जा रही है लेकिन भारत जैसे देश में ये एफ़र्डेबल कैसे हो ये हमारे सामने चुलावती है सस्ते में सस्ता व्यवस्था का कैसे बने इस पर हम सोचे नए पंच से सोचे और इसलिए स्टार्ट अप कहने के बाद कुछ लोगों की सोच होती है तो बड़ा हाइफाई होगा लेप्टॉप के बाहर दुनिया कुछ नहीं होगी मॉबाइल से जुड़े होंगे ऐसा नहीं है ये लोग हैं जिन्होंने कोईन कोई कमाल किये यहां हर प्रकार के लोग है आप देखे हैं हैंडी क्राप भारत का हैंडी क्राप दुनिया में अपना डंका बजाएं ऐसी आप एप बना करके दुनिया में प्लेटफर्म क्यों न खड़ा करें सिरब ई-कॉमर्स नहीं सिरब ई-कॉमर्स नहीं हम उससे दो कनव आगे कैसे जाएं और उसमें जैसी ग्लोबर रिक्वार्मेंट हो सही डिजाइनिंग भी प्रोवाइड करें ताकि हमारा जो गरीब आपमी गाउं में बैठकर के छोटी चीज़े बना पैं उसको भी आइडिया में लगने ऐसा नहीं ऐसा करो यहां स्ट्रीच मत करो यहां करो लकड़ी ऐसे मत रखो लकड़ी ऐसे रखो वो अपने आप बदलता रहेगा और आपके रिक्वार्मेंट को पूरी देगा इसके लिए जो कनेक्टिविटी चाहिए यह बड़ी रिक्वार्मेंट है और यह काम आप नहुजमानों के दिमाग से हो सकता है और इसलिए मैं जब कहता हूँ स्टार्ट अप इंडिया तो मैं मान के चलता हूँ स्टेंड अप इंडिया इसके लिए मुझे अलग सोच करने की ज़रूप नहीं है जिस देश के पास 800 मिलियन 35 से काम आई हूँ के नवजवान हो जिस देश के नवजवानों के पास टैलेंट हो हाथ में हुनर हो अप्रम पार सपने हो और फुनिये पुरी दुनिया में अवकास ही अवकास हो क्या नहीं हो सकता है आज मैं IT प्रोफेशनल से कहना चाहूँगा विश्वके किसी भी दुनिया के देश के नेताओं से मैं मिलता हूँ दुनिया का कोई भी डेलिगेशन आता है उनकी जो बातों होती उसमें एक चिंता हरे को सता रही है और वो है साइबर सेकुरिटी हर कोई परिशान है साइबर सेकुरिटी को ले करके क्या भारत साइबर सेकुरिटी प्रोवाइडर के रुप में authority बन सकता है एक बार हिंदुस्तान का brand का cyber security का software मिल गया अब दुनिया की कोई ताकद उसको हिला नहीं सकती है कर सकते हैं क्या मानवजात के लिए चुनोती आवशक है क्योंकि सरफरे लोग तो है जो तबाही करने पर तुले हुए है लेकिन हम मानवजात को बचा भी तो सकते है हमारे पास इस प्रकार के लोग है और ये भी सही है भारत के पास millions of millions problem है कोई इंकार नहीं कर सकता है लेकिन at the same time मुझे इस बात का भरोसा भी है कि billions of billion mind भी है अगर million problem है तो billion mind पी तो हमारे देश में है हर start-up के फिशे कोई निकोई समस्या के समाधान का इरादा रहना चाहिए और जब किसी start-up के पास समस्या के समाधान का इरादा होगा तो उसकी संतोश का लेवल भी कई कुछ और होगा जी जब किसी की जिन्दगी में बडलाव लाता है तो उसको एक satisfaction मिलता है और इसलिए मैं वो कुछ करके दिखाओं जिसमें मैं जाब creator बनूँ मैं वो कुछ करके दिखाओं कि जिसके कारण किसी की जिन्दगी में मैं काम आऊँ मैं वो कच करके दिखाओं कि मेरे देश को एक कदम आगे ले जाने में मेरा भी कोई योगदान हो येतना भी अगर सपना ले करके हम चलते हम बहुत कुछ कर सकते हैं आज यहाँ हमारे सामने एक action plan प्रस्तुत हुआ है उसे action plan की कुछ विशेष्था है जो मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूँगा ताकि आप सुबे से सारी बाते सुन रहे हैं लेकिन आखिर कर ये पिद्धोग में क्या करके होने वाला है सबसे पहला मेरा गोश्वाक्य है कि सरकार बीच में ना आए बस बहुत कुछ हो जाएगा और उसी विचार के आस्पात जो की चीजे बनाई है एक तो हमने महत्वपूर्ण निर्णे किया है वो है self-certification आधारी compliance की व्यवस्ता start-ups के लिए नवस्त्रम और पर्यावरन कानून जो आपको प्रभावित करते हैं कि सबन्द में self-certification को हमने introduce किया है और एक बात तीन साल तक कोई inspection नहीं होगा और आप समझ सकते हैं कि जब inspector नहीं आएगा तो कितनी सुविधा रहती है दूसरी बात है start-up India hub single point contact यह हम व्यवस्ता खड़ी करने जा रहा है और hand holding की व्यवस्ता start-up में जैसे इन नवजवानों में एक विश्यस्ता मैं ने देखी इन लोगों से मैं कल से बाते कर रहा हूँ काफी कुछ मैं भी उनसे शिक रहा हूँ हर एक के दिमाग में एक चीज रही है कि वो अपना तो कर रहे हैं लेकिन guardian के नाते, mentoring के नाते बहुत अच्छा काम कर रहा है यह उनका अपना social contribution के रूप पे कर रहे है mentoring के रूप में वो और उनकों प्रोचाइट कर रहे हैं और इसलिए handholding की ववस्ता उस पर हम बल देना चाहते हैं एक मित्र के रूप में एक सलहकार के रूप में एक साध्य के रूप में सरकार कैसे आपके साथ काम कमें mobile app और portal इस वर्ष की पहली अप्रिल से start-ups के लिए online portal और एक mobile आधारित app से जरिये संचालित होने वाला एक छोटा सा form शुरू किया जाएगा वरना हमारे यहां तो address भी लिखते हैं तो दस line का होता है फलाना गाउ फलानी गली के सामने फलाने मोलने से गुजरते हुए पिछली किड की बै मूलता हम दोगों का सभाव हर चीज को बड़ा करना लंबा करता है तो इसको एक mobile phone पर simple सा एक छोटा सा application form बन जाए तो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं और इसको registration की बबस्ता भी उसी प्रकासे होगी एक और problem रहता स्टार्ट अप के लोगों के लिए patent का और intellectual property right ये सबसे बड़ी बात रहती है क्योंकि अगर वही तो पूझी है start-up वालों की अगर उसको protection नहीं मिला लेकिन कभी के विमारिया patent के लिए महिनों लग जाते हैं प्रोसेस में ये ये चिंता जलक व्यवस्ता को बदलना है और patent registration का सिगर पता लगाना इवन कानूनी सहायता हम नए प्रवगों को protection देने की आवश्यक्ता को समझते हैं हम start-ups के IPR subsection की scheme ला रहे हैं जिसमें start-ups को patent आजी के आवदन सिख फाइल करने के में सहायता मिलेगी और ये भी सही है कि intellectual property की दुनिया में बिश्व में जितने registration हुई है उसमें काफी पीछे हैं हम लोग IP में नहीं है लेकि वाइपी में है हमारे पास youth property है वाइपी और वो मुझे वाइपी और आइपी को मिलाना है ताकि हमें कुछ ज़्यादा प्रणाम मिले हमें भी एक सोच रहे हैं कि भारत के प्रमुख शहरों में एक इस काम के लिए facilitation की वबस्ता हो स्थानी चेंबर अपकामर्स हो या और लोग हो उनके साथ मिल करके इस विशे के वकीलों की का एक समू हो इन सब को जोड़ करके उनको कैसे निश्वल के ववस्ता हो ताकि इस फिल में काम करने वाले वकीलों की संख्या बहुत कम है और फ्री भी बहुत ज़्यादा है और उसको लगता है कि भई इस काम के लिए मैं इतने रुपिये दूँ उसी प्रकार से फीज में भी आज जो फी है पेटन के लिए उसमें हम 80% reduction के देखें क्योंकि देखें भारत का भविश भी इनोवेशन और क्रियेटिविटी में है और इनोवेशन और क्रियेटिविटी को जीतना हम बल देंगे उतना ही हमें परणाम मिलेगा हम स्टार्ट अप्स के लिए सार्वजनी खरीद की शर्तों में भी छूट देने का दिरने कर रहे है सरकारी खरीद में स्टार्ट अप्स को बढ़ावा हमारा देश में क्या प्रॉब्लम है कोई भी काम है तो पूछते हैं कितना टर्न ओवर है वो कहता है मोका दोगे तब ही तो टर्न ओवर शुरू होगा या कोई काम देते हैं बोले कितना एक्पिनेंस वो कहता है भी एक्पिनेंस की शुरुआ तो करो कही से और इसलिए नये के लिए दरवाजे बंद करनी की वेवस्ता है हम उसमें छूट देने की जिशा में बहुत सीरियसली आगे बढ़ना चाहते है ताकि quality को हाँ उसमें compromise नहीं होना चाहिए लेकिन नया है इसलिए उसको मोका न मिले ये स्थिती तो बदलनी है तभी नवजवानों को अवसर मिलेगा लेकिन मेरा आग्रह है zero defect and zero effect तो इस पर हम जिरू बलतेंगे एक और चिंता का भीशे है हमारे देश में exit के लिए कोई विवस्ता ही नहीं है एक बार pipe में आ गए और इसलिए start-ups के लिए हम सबसे पहले एक exit की विवस्ता कर रहे है हम यह बहुत ही समझते हैं कि एक विशाल और सफल कारोबार का निरिमान करने के लिए और सफलताओं से बचा नहीं जा सकता और सफलता है होगी और मैं सबसे ज़्यादा और सफलताओं के लिए हिम्मत करने वालों को प्रमोट करना चाहता हूँ जो पानी से भागता है वो कभी तैरना नहीं सिछ सकता है एक बार तो डूबना ही पड़ता है तब जाकर के तैरना शुरू होता है और इसलिए इस बात तो ध्यान में रखते हुए नब्बे दिन के भीतर स्टार्ट अप्स एजिट कर पाए हम ऐसी ववस्ता करने के लिए सांसद में बैकरप्सी बील्ट 2015 हम लाए है अब बागी मुसीबत तो आप जानते हैं अब आप नवजबान अपने ट्वीटर फेस्बुक के दुनिया में इस मैसेज दीजिए काम अटका पड़ा है पाल्लामेंट में हो सकता है आप समझेंगे कुछ लोग फंड अब फंड्स स्टार्ट अप की विद्टी अवसक्ताओं को पुरा करने लिए अगले चार वर्सों में तू थाउजन फाउजन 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 करोड रूपिय की प्रतिवर्श आवंटन के साथ तैन थाउजन करोड रूपिय का डेडिकेट फंड बनाये जाएगा अगा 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 आप पिछले दिन इस काम को शुरू किया है स्टार्ट अप्स के लिए ग्रैडिक गरिंटीड फंड आपके फंड समंदी अवशक्ताओं में सहायता करने के लिए हम अगले चार वर्षों में प्रती वर्ष 500 करोड रुपे की नीजी के साथ आपके कैर्डिड गरिंटी स्कीम लाएंगे और इसके कारण मैं समझता हूँ काफी सुविजाएं आपकी बढ़ जाएगी उसी प्रकार से टैक्स इंसेंटिव्स स्टार्ट अप्स के लिए एक वित्तिय समसाथ हनों को बढ़ाने के लिए हम सरकार द्वारा मानिता प्राप्त फॉइंट्स के निवेश किये जाने वाले कैपिटल गैन टैक्स की छूट देना चाहते हैं अब वाकी बात तो फाइनांस बिस्टा करेंगे लेकिन मैंने उनके हाजरी में बोल दिया है तो गाड़ी आगे चलेगी कोई व्यक्ति अपनी संपती बेचने से आए हुए धन को अपने ही स्टार्ट अप में लगाए तो कैपिटल गैन से उसे मुक्ति दी जाएगी स्टार्ट अप से प्रॉफिट को तीन साल के लिए इनकप टैक्स से मुक्ति दी जाएगी कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने कि मैं सरकार से कहूंगा को विशेश योजना उनके लिए बना सकते हैं तो हम फैर मार्केट वैल्यू के उपर इन्वेस्टमेंट पर लागने वाले टैक्स से समन्दीज आपकी समस्याओं का समाधान भी करेंगे इन्कुबेशन एंड इन्डस्ट्री अकडेमिया यह बहुत महत्वपूर व्यवस्ता है क्योंकि इसके बिरां इस विशे को डेवलप नहीं किया जा सकता हैं और इसके लिए अटल इन्वेशन मिशन एम विश्वस तरिये इन्वेशन हब को बढ़ावा देने टेक्नोलोजी आधारित स्टार्ट अप्स को कॉम्पेटिटिव बनाना और उसके लिए एक अटल इन्वेशन मिशन प्लाइटफॉर्म की शुरुआत कर रहे हैं इसका उद्देश प्रतिभा उप्योग के उद्दिमित्र को बढ़ावा देना तथा इन्क्यूबेटर्स के नेटवर को सुदर करना इसके तहर सेक्टर स्पेसिफिक इन्क्यूबेटर्स को निर्मार करना है 500 टिंकरिंग लैब्स तैयार होंगे प्री इंक्यूबेशन की अलग व्यवस्ता की जाएगी मवजुदा जो इंक्यूबेशन सेंटर है उसको और बल्वान बनाये जाएगा और स्टार्टरप्स को सीड केपिटल भी दिया जाएगा इन्वेशन को एक राष्टियस तरपे एवोर्ड देने की दिशा में भी सोचा जाएगा जिसके कारण इस बात को प्रोच्शान मिले उसके लिए अलग से व्यवस्ता की जाएगी वर्तमान में अल्रेडी 35 नए इंक्युवेशन सेंटर स्थापना करने का तो काम चली रहा है पब्लिक प्रावेट पार्टरशिप का अब मोडल इसमें लिया है और करीब 35 पब्लिक प्रावेट पार्टरशिप से नए इंक्युवेशन सेंटर बन रहे है रास्तिय जो समस्ताएं हैं उसमें 31 सेंटर्स अफ इनोवेशन, 13 स्टार्ट अप सेंटर्स और 18 टेक्नोलोजी बुजनेस इंक्युबेटर्स की स्थापना का भी काम चल रहा है अभी आपने IIT मड़रास का देखा उन्होंने रिस्ट पार्क में जिस प्रकार से काम खड़ा किये सो से ज़्यादा कमपनियां उस पर काम कर रही है इसी प्रकार से हम साथ और सेंटर खड़े करना चाहते हैं देश में और उसके लिए करीब 100 करोड डुपीच भारत सरकार दे जिसमें हम जितना बल दे उतना कम है और बायो टेकलोजिवे में एंटरप्रेशिव को बढ़ाने के लिए पांच नए बायो क्लस्टर्स पचास नए बायो इंक्युबेटर्स एक सो पचास टेकनोलोजी ट्रांसफर आफिसेज और ट्वेंटी बायो कनेक्ट आफिसेज बनाने का निरी ने किया है विद्यार्थियों में भी ट्रैलेंट रहती है इस फीशे में इवन स्कूल के बच्चों में भी कुछनों कुछ इनोवेशन का स्वबाव रहता है इसको बढ़ावा देना है क्योंकि भारत ने इनोवेशन में कुछ नों कुछ कार दिखाना होगा तो छात्रों के लिए इनोवेशन आधारित कारकम शुरू किया जाएगा क्योंकि उनके अंदर यह जो स्पाक पड़ा हुआ है उसको अगर चैनलाइज करे तो देश को बहुत कुछ मिल सकता है स्कूली छात्रों के लिए इनोवेशन के कोर प्रोग्रेम शुरू किये जाएंगे और पांच लाख स्कूलों में दस लाख बच्चों पर फोकस करके इस काम को बढ़ावा दिया जाएगा इंक्यूबेटर ग्रांड चैलेंज इच सरकार दस ऐसे इंक्यूबेटर की पहचान करेगी जो वर्ल क्लास बनने की ख्षमता रखते हैं इन में से प्रतेक को दस करोड रुपे की सरकार के तरफ से सहायता दी जाएगी स्टार्ट अप्स के लिए कोई कोई इवेंट करने रहेंगे ताकि क्या हो रहा है इसका भी परिचे होना जरूरी है और इसलिए स्टार्ट अप फेस्ट इसकी परंपरा हमारे देश में बननी चाहिए मैं जब सप्टेंबर में यूएस गया हमारे शुकल जियां बैटे हैं तो और काफी मित्र उस्ट में थे वहाँ यूएस में स्टार्ट अप के दिशा में भारतिये लोगे ने बहुत कुछ काम किया है तो मैं हिंदुस्तान चे 40 ऐसे स्टार्ट अप के लोगों को लेके गया था और वहाँ पर एक जॉइंट इमेज किया था इतना इंस्पारिंग था मैं काफी देर हर चीज को देखा था भारत में भी हम स्टार्ट अप फेस्ट को परंपरा के दुरुप से खड़ा करना चाहते हैं सरकार उसमें जितना भी मदद कर सकती हों करेगी ताकि हमारे नई पीड़ी के लोगों को देखने को भी मिले नए सपन देखने की ताकत मिली है अब ये अपने अपने बहुत बड़ा संदेश है अगर हम लगातार इस बात को करते रहते हैं तो हमारे नए लोगों को भी जो उनके मन में कुछ पढ़ा होगा तो उनको एक आउसर मिल सकता है और उसका एक नेटवर्किंग भी अच्छा कर सकता है तो जो योजना को मैंने आज अभी आपके सामने प्रस्तूत किया है इसके कुछ पहलू मैंने आपके सामने रखे हैं मुझे विश्वास है कि ये इवेंट आने वाले दिनों में भारत की युवापीडी को भारत की टालेंट को भारत के लिए मानोता के लिए कुछ दो कुछ नया करने की ताकत देगी प्रेणा देगी मेरी सभी नवजवानों को रदय से बहुत बहुत सुपावना हैं विश्वक एनेक भागों से जो लोग आये हैं मैं उनका रुदय से अभार वेक्त करता हूँ क्योंकि उन्हों ने आकरके सबका हस्ला बुलंद किया है और भारत बहुत तेगी से आगे बढ़ रहा है आगे बढ़ने वाला है और उसमें आप लोगों की एहम भूभी का रहने वाली हैं बहुत बहुत शुप कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद